गोपी मैं अमलापुरका हूँ एक जरूरी काम के लिए हैदरबाद आया था अपना काम खत्म करके वापस अपने गाउं लोटते वक्त मेरा बुरा वक्त शुरू हो गया था मैं अपने काम में बिज़ी तो था लेकिन कोई और मेरा काम तमाम करने में बिज़ी था इसका अंदाजा मुझे नहीं था इसलिए मुझे भारी कीमत चुकानी पड़ी देखिये इस तरह जिंदगी और मौत के बीच जूज रहां कल परसो तक हसी खुशी से बीचने वाली मेरी जिंदगी अचानक से तहस नहस होने लगी उसकी वज़र एक ही है मेरा इगो इस दुनिया में इगो जो भी जहां चाहे आराम से फ्री में मिलता है इसलिए ये जिसके पास भी होता है टंस में होता है ये देखो इन दोनों के पास तो कुछ ज़ादा ही इगो है इस तरह अपने अपने इगो में वो दोनों वहां से चले गए लेकिन उनके ट्रैक्टर कई सालों तक वहीं खड़े रह गए शुरवात में गोपी नाइडू के दो ही संतानी थी इंद्रवर्धन नाइडू के चार संतान है इस इगो की वज़े से उसने अपनी पतनी का री उपरेशन करवा कर और दो संतानों को जनम दिया वास्तो में इंद्रवर्धन नाइडू की 800 एकड़ की जमीन थी लेकिन गोपी नाइडू की 1000 एकड़ की जमीन है इस इगो की वज़े से दुगना दाम देकर 200 एकड़ की जमीन उसने खरीदी और इस तरह से उसने अपने इगो को आस्मान की बुलंदी पर पहुँचा दिया गोपी नाइडू की जमीन बंजर थी इस वज़े से वो काफी दुखी हुआ करता था लेकिन अपने बंजर जमीन से ज्यादा इंद्रवर्धन नाइडू की खुशी देखकर गोपी का दिल जलता था किसी तरह उसने सोच कर एक रास्ता निकाला और अपने खेतों की सिचाई के लिए एक योजना ले आया गोपी नाइडू की सरकारी योजना के सफल होने से वो सुखी हो जाएगा इस टेंशन में बीपी की वज़े से इंद्रवर्धन नाइडू अपनी जान कमा बेटा ये खबर सुनने के बाद गोपी नाइडू खुशी से एक किलो मिठाई खाकर भगवान को प्यारा हो गया और इस तरह से दोनों अपने अपने इगो को सैटिस्फाई करते अपने अपने घर के दीवार के फोटो फ्रेम्स में लटक गए पढ़ाई लिखाई करने वाला अच्छा बनता है और सबक सीखने वाला महान बनता है लेकिन इनके वारिस भी इगो नाम की विद्या में पिएचडी कर चुके थे वैसे तो सिनेमा हॉल्स में हर रोज चार शोजी होते हैं लेकिन इनके इगोस तो 24 गंटे चलते रहते हैं इसलिए ये लोग अपने घरों से ज्यादा पंचायत में ही दिखाई देते हैं इनके आपसी जगडे को सुलजाने के अलावा पंचायत के मुख्या को कोई और दूसरा काम न था आखिरकार दोनों के घरों के बीज कंटीले तारों की बाड़ लगा दी गई इगो की इस परंपरा को अब आगे बढ़ा रहे हैं दोनों परिवारों के वारिस इंदू और गोप्र इनका नाम वाटसैप कटपा है वो कटपा राज परिवार के सेवक थे तो ये कटपा वाटसैप के सेवक हैं ये वाटसैप के बिना पानी नहीं पीते और ऑनलाइन के बिना खाना नहीं खाते ये वाटसैप के इतने बड़े गुलाम है कि गाड़ी में वायर्स का सेट लगा कर पीछे से बैटरी से जोड़ कर सेल फोन्स को हेंडल में लपेट कर इंटरनेट कनेक्शन से सेट करके सारे गाउवालों को वाटसेप ग्रूप में डाल कर पलपल की खबरों से अपडेट करते अरे वेंकेटेश, इंदू बिट्या ने नई गाड़ी लिया यार कौई देख रहा हूँ जी कौन है ये लोग, मेरा पीछा क्यों कर रहे है गाड़ी जाला संबल कर चलाईए एक्सिलेटर संभाल के वरने गिर जाओगी कैसे चला रही हो, देख कर चलाओ न एक्सिडेंट हो गया तो थोबड़ा बिगर जाएगा मेरी स्कूटी है, तो मेरी मर्जी चलेगी मैं जाहे खड़े में जाकर गिराओं या फिर किसी गाड़ी को ठोकू तुम लोग कौन हो पूछने वाले? पचात्तर हजार की गाड़ी को सुना है साथ हजार में बेच रही हो यही सुनकर दूर गाउं से आए मैं अपनी स्कूटी साथ हजार में बेच रही हूँ सुना तो है नहीं आपको कोई गलत पह्मी होई है, मुझे नहीं बेचनी मैं गलत पह्मी हो सकती है, लेकि वे लेक्श को तो नहीं न इससे मैंने अपलोड नहीं किया है देखिये, कुछ तो जरूर गलत हुआ है पिते जारे लोग को देकर भाव बढ़ाना चाहती हो चाहो तो एक सोर रुपे बढ़ा कर देंगे हम सब मिलकर एक भाव तैकर लेते हैं वो तुम्हें चलेगा ना तुम लोगों को तो मैं अभी बताती हूँ ले लो निले रंकी स्कूटी ले लो बहुत सस्ते में ले लो वो भी ओनलाइन से कोपी लाइफ में बहुत बड़ा टार्गेट है यार वो क्या नारियल तोड़ना है क्या तो क्या डॉक्टर कलेक्टर या फिर सीम बना है तुझे यह सब मेरे लिए छोटी चीज़ें इससे बढ़कर क्या होता है वो इंडु है उस इंडु से शादी करना चाहिए उसके इगो को अपने पैरो तले जिस दिन कुछल दूंगा ना उसी दिन हो जाएगा मेरा टागेट पूरा तरी इगो आ गई अरे ओ पुष्पा बोलो गोपी इना बताये कहां जारी हो सारी गोपी वो मेरे फेस्बूक फरेंड अनुश्का के भाई की सगाई है ना उसके लिए दूसरे गाव जाएज अचूँ का कुछ तो करना ही प्रहें वो गोपी मेरी दादी के नाम से मुझे बार बार आवाज देकर मेरा इगो होट कर रहा है छे गाव में जितने भी गोपी है ना सब को लेकर आँ चलो हटो छपटकर लेकर आगई बस एक ही गोपी मिला तुम्हें गोपियों में दसका तो पता ही नहीं चला अकेला दुकान के पास पड़ा था तो लेकर आगए चलने से रेट तेकर तुम क्या रेट फिक्स करोगी मैं बाजार में बिखने वाला खिलोना नहीं हूं ना ही कोई डीजल या पेट्रोल हूं ब्रदर बात ये है कि तुम्हें रोज गोपी के आगे पीछे घूमना होगा और मैं तुम्हार इगो है कोपी नाम का बंदा या फिर उसका कार्ड मुझे इस गाउमन नहीं चाहिए इसी इगो की वज़े से नकली पासपोर्ट बनवा कर दुबई भिजवा दिया मैंने उन्हें फिर सबको मैंने साफ साफ कह दिया अगर इंडिया आने की बात करोगे तो नकली पासपोर लेकिन तुम ठीक हो ना मैं ए गोपी महरबानी करके उस नाम से मत बुलाओ मुझे उस नाम की वज़े से मेरा हाथ कट गया मेरा नाम गोपी नहीं है मैं सुंदर हूं सुंदर सुंदर हूं मैं सुंदर बस करो अब तुम सब क्यों रो रही हो थूड़ा इमोशन हो गई इमोशन नहीं अब मोशन में आने की ज़रूरत है इसके मुताबिक तो गोपी नाम का इंसान में ला थोड़ा मुश्किल है यार आइडिया वाव वाव पिल्ली खरीदेंगे अरे सुनों यहां पर गोपी कोन है यह तुम अंदे हो क्या दिखता है हमारे गोपी बाबू सामने हीरो की तरह बैठे है सार आपके लिए पार सल है मेरे किसी फैन ने भेजा होगा सर दस्तकत कर दीजिए यह दस्तकत नहीं ऑचोग्राफ बोल यहारा ग जाता है यह टोपी किसी और को पहना ना मुझे नहीं तीस रुपेस में बंगला बुना लूंगा इसमें क्या है जानते हो क्या है यह आइफोन वाह गोपी बाबू ने आइफोन खरीदा क्यों रेगोपी तूने आइफोन बुक की है तू तो अमलापुर की शान है अपने गोपी बाबू को समझा क्या है हमेशा अपडेट रहते हैं मैंने तो नहीं खरीदा अच्छा यह तेरा काम है यह तो कुछ भी नहीं है आगे आगे देख होता है क्या ए छोटू तो इधर ही रोक मैं अभी आता हूं एटीम सेंटर जाके कैश लेके आता हूं पकड़ाई ज कैसे राम्या गाव में पान की दुकान चलाता है इसे बाप बनने का बड़ा शौक है लेकिन इस जनम में उसके लिए बाप बनना बहुत मुश्किल है इसलिए एक मुरूगी को बाल कर उसे बेटी से भी ज्यादा प्यार करता है वह उसकी जान है देखते हैं यह माहाशे क दिखाने ले जा रहा हूं महालक्षमी का है बे आखोंसे दिखाई नहीं दे रहा है क्या रानी की तरह मेरी गोद में बैटी है ना यह तुम्हारी महालक्षमी है आरे मेरी इकलौती बेटी और मेरे पूरे जायदात की वारे मतलब जो शादी करेंगा वो मालिक बन जाएगा अपनी बेटी की शादी एक भीघारी से करवादूंगा लेकिन तुम जैसे नलाइकों से तो कभी नहीं करवाओंगा नलायक कहीं के हटो काम जोर कहीं के लगता है आज रात को महलक्षमी की बिर्यानी बना के खानी पड़ेगी मेरे पत्रकार भाईयों और एलेक्ट्रोनिक वीडिये के मित्रों सब बैठ जाईए यूथ अमलापूर में वाट्सप हो या फेस्बुक हो रात के नौ बजे ही बंद का देना चाहिए किसी भी सेल से अगर लाइट आई तो मैं समझो उसके पीछे हाथ धो के पड़ रिया हूँगा गाओ के सारे ब्योडे रात के दस बजे ब्रेंडी शॉप के पास नहीं दिखेंगे मुक्य रूप से आज मैं ये मैटर बोलने जा रहा हूँ वो लेडिस के लिए है बहनों आप लोग टीवी सीरियल्स की गुलाम मत बनिये अपने पतियों को गुलाम बनाईए अगर किसी ने छेडा तो मैं नहीं छोड़ूंगा मेरे आने से पहले यहाँ पे बहुत सी चोरिया हुई होगी लेकिन आज के बाद कोई चोरी नहीं होगी यह मेरा वादा है अगर आपको कोई प्रॉब्लम हो तो मुझे कॉल दीजिए 95151515 जो भी प्रॉब्लम हो आप मुझसे आगे बोलिए 24 गंटे मैं आपके लिए तैना अध हूँ यह पुलिस स्टेशन आपके लिए 24 बाई 7 खुला रहेगा यह याद रखियेगा इसके बाद अगर कुछ हुआ तो जुर्म करने वाले पर मैं अपनी चाप छोड़ दूँगा ए पंडू यह सर तंबागु का स्टॉक मंगवाए क्या भूल गया सर देखो मैं जब तक अमलापूर में ड्यूटी पर हूँ तब तक हाथ में लाटी दा रहे चलेगा लेकिन तंबागु रहना चाहिए नहीं तो तुम लोगों की खैर नहीं समझ गया है अभी लेकर आता है यह काम खतम करो किसी का मिश्कॉला है मैं गिर चुकी हूँ का पर से चत पर से या सेडी से आपके प्यार में अगर तुम हो कौन अभी आभी टीवी पर हॉलिवड के सूपरस्टार जैसी आपकी छवी देखी मैंने और फिर आपके भारी-भारी पंच डायलोग सुनकर तो मैं लंच करना भी भूल गई अच्छा अपनी चिकनी चुपड़ी बाते और दिल बहलाने वाले डायलोग मुझे मत सुनाओ तुम्हें कोई प्राब्लम हो तो मुझे फोन करो फ़ले फोन रखो देखा बंडू यह पर क्या आगया प्रपोसुस आने शुरू हो गए सोचाता है एसपी साब है यह तो चिकन क्रिस्पी निकली सर अवे घदय मेरी पत्नी है हां मुझे अच्छी तरह से पता है तुम्हारा नाटक अब हात नीचे करो इसे मारने का चांस तो मिलेगा नहीं सलूट करने का चांस भी नहीं देगा बारते रहो शायद मौका दे दे क्या बात है मुह के पास माई काते ही कुछ भी बंग देते हो इंडारेकली अपना पावर मुझे दिखा रहे हो ऐसी बात नहीं है घर में भले ही मैं भीगी बिल्ली बन कर रहूं लेकिन घर के बार मुझे शेर बन कर रहना पड़ेगा सियाई साब भी पतनी के साब ने ठंडे पड़ जाते हैं तू अपना मुह बंद रखेगा यह यह बन करो तुम्हारे मुह पर ताला लगा यह फटेवे रिकॉर्ड की तरह घस्ता बन करो कान भट रहे हैं पानी के लिए किरानी की दुकान पर और तारो की दुकान पर चिल् चिल्ला ना बन करो तीन दिन हो चुके हैं पता ने कहां चले गये हैं वो जिनसे भी उनके बारे में पूछती हूं सब मुझ से दूर भागते हैं तो और क्या करेंगे तुम्हारी आवाज सुनके तो अच्छे अच्छे घर जाएंगे अभी एक बात सुनो मेरे मुताबिक तुम्हारा पती अगर कई भाग भी गया होगा तो तुम नीचे वाले सुर में चिल्ला कर उसे आराम से वापस बुला लेकिन सर इतने यखिन से आप ये बात कैसे कह सकते हो यह आप विती है आपको क्या बता हूं घर पर आजाओ तुम्हें चीर के रगदूंगी ठीक है हम तुम मेरे साथ चलो रहते हुए भी इस औरत के साथ जाना चाहते हो यूटी कर रहो लेकि भाग निया रहा बहुत बड़ी महबानी की तुम्हें तो फिर तुम दोनों चड़ जाओ अरे जीप पे चड़ो अरे भगवान तुम्हें अगर मेरे पती परमीशुर नहीं मेले रचन तो मेरा क्या होगा औरे बंडू वाइफै क्यूश्ट हो रहा है हतु किसी जीकी नाम से करेक्ट हो रह dużo है कौन है पता लगाना पड़ेगा देखते है साथ ए ए सुनों साप यहां बची जाबिसात गजा सफ्यार कि हाई तुक हरे रहती से तुम ने तूसरा घर ने बसा लिया पूरी दुझे पाप जफिर लिया एक बरेदर देख लीज़े यह यह बंकरो एपना रोना दोना बिलकुल बंकरो इस ही रोने कि वजया से तुम्हारा संसार बरबाद हो चुका है अगर इनसे प्यार से पेश आती तो मजा लेकि ये तुम्हें छोड़कर एक पराई उरत के पास रहने आते मुझे माफ कर दीजे सर सुनो मैं दुबारा से कभी नहीं करूगी हफते में छे दिन मौनवरत रखोंगी और ब अपने पतियों को ध्यान से रखिएगा उन्हें छोटे बच्चों की तरह सभाल लीजिएगा उन्हें थोड़ी आजादी बीचेगा तब ही जाके आपका संसार खुशी खुशी बीतेगा याद रखिए मैसस पब्लिक के लिए था या बेवी के लिए कल रात को बना चिकन बहुत ही टेस्टी दा यार मजा आ गया मजा दो आ गया लेकिन वह मुर्गे उसकी बेटी थी अरे बेशर मोनिका मोग तेरी बेटी का बलातकार करके उसे मार डालाना बड़ी बेर हमी से मालक्षमी की हाय लगेगी तुमको अरे चिकन गोर्या से मरोगे तुम साफ जब भी पुर्गी खाओंगे बनाजबी हो जाएगी प्रुको चड़वाचड़वा कर अलतखराब हो जाएगी तुमको एक बात बता हूं क्या मेरी मालक्षमी भूत बरगर तुम साबको चीर कर खाईगी एक पीता होने कि नात ही है श्राप है मेरी तुरुक पत्थर गही है चीनी चुपड़ी बात में कोई आइंकर की तरह मत किया करो मुझसे तला आपके वाइफाइ क्रियेटिविटी देखने के बाद ना मेरा मन आपकी और खिचा चला जा रहा है मैं पूजा में इस्तिमाल हो चुका फूल हूँ इसलिए तुम किसी और फूल को पकड़ लो आप इस्तिमाल के हुए फूल हो या सड़े हुए फ़ल क्यों ना हो मैं तो आप से ही प्यार करूंगी चड़ावा फल फिर से फ्रेश नहीं हो से त्ग्वस बन करो ना इतनी भेज़ती आप रशनी कहान जैसे हैं और पत्नी सूट नखा जैसी क्यों नर्क भुगत रहे हैं आप पावरफुल पुलिस होकर पत्नी के गले से लटकने वाले बस एक मंगल सुत्र बन कर रहे गए हैं ये कड़वा सच्छ आप तो सब कुछ सह रहे हैं पर मैं आपको ऐसे नहीं देख स अवास दिया है वैसे मैं साधी शिता हूँ तुम मेरा क्या करोगी है बस प्यार करूंगी और क्या अच्छा तो ये वात है तो सामने आओ और अपने प्यार का इज़ार करो विपिश। आरे तोलिया लूंगी सारे के सारे कहां जा रहे हो बे आज इंदु अपने कुत्ते का जनम दिन मना रही है क्या बात कर रहा है तुम लोगों को नहीं बुलाया हम चोटे मोटे फंक्शन्स में नहीं जाते हैं क्या, तुम्हारे जाने से कुट्टों को बुरा लगे गश्टी, अगर लेट हो गया, तो सारा खाना ख़तम हो जाएगा, तुम बेकार लोगों का क्या है, तुम लोग तो कोई भी फाल्तू बियर पीकर काम चला लोगे वही लड़की ने मिस्स कॉल दिया है, सुना, क्या वारो क्यों रही हो, अरे गाड़ी रो, गाड़ी रोक तु, मुझे कोई परेशान करता है, कौन है वो? गोपी, क्या करता है वो? गाउ में बेकार गूमता है, क्या बोला? कॉल करके पूछता है मिलने आओ कि क्या? और क्या वोटसेप पर अपनी फोटो भेज़ता रहता है, और फेस्बुक पर फेक पिक्स अप्लोड करूँगा, ऐसे कहता है, वो तो गया, तुम बसे कंप्लेंड डाल दो, मैं उसे कुचल दूगा, कंप्लेंड करूँगी तो मुझे मारने की धंकी दिये, इसका बड़ा गुंड यह कालिया रामिया कहा रहता, क्या साब जी आप जैसे पड़ले के लोगों के लिए ही, यहां बड़े-बड़े अक्षरों में बोड़ बनवाया है ना, अरे अपनी बगवास बंगर देड़ फोट पुलीस वाले आइसी पूछटाच करते, अरे बाबरे तो ये बात है साब जी, ठीक है, ठीक है, इमोशनल ओर एक्टिंग बंगर, पुलीस स्टेशन में आके कंप्लेइन लिखवा, मैं उसे देख लूँगा, साब जी, सिटी में कई SI और CI आते रहते हैं, जाते रहते हैं, वो लोकल है साब जी, अगर मैं उसे पंगर लूँगा, तो मेरी उस गोफी ने तेरे साथ अन्याई किया न, अब देख मैं उसकी ऐसी हालत करूँगा कि उसकी छत्री खुली जाएगी, अब आगया कि देख होता है क्या, कल रहे है, साब जी, पैसे तो देते जाओ, जुट्टे नहीं है बाई, अभी दिया है क्या आपने, पता है तो पू करने के लिए, अब खेवे मैं ऐसे छेत करूँगा, जल शाने, अब खेल के बता, जल दिया, सुनिया इंस्पेक्टर अप पा रहा हो, अपने ये तेवर गुंडों को दिखाईएगा, हम जैसे जंचलमेन के सामने कभी नहीं, अने, त्री पिंट लग, यहाँ भैटा, इसल लास दौर नहीं गए, पगारत या गया यह आदमी, डिस्कवरी चैनल पर जो शेर दिखा था न, उससे आज गाउं के गलियों में घूमता हूँ, देख रही हूँ, तुम हर बार मेरी इस तरह तारीफ करोगी, तो मैं एमोशन होके किसी का इनकाउंटर कर दूगा, यह खे लगता है बगरा बिल गया आप उनको, ऐसे देखते रहे तो गेम कतब होने के बाद पहुचेंगे, जुपरे, यह खेल देखकर मुझे अपने पुराने दिन यादा आगे, चार्ट, तुझे लॉक अप में इसना अंदर डालूँगा, तु निगल नहीं सकेगा, मैंने क्य क्या गुना किया है, जो मुझे लॉक अप में डालोगे, यडा बन के पेड़े मत खा, मैंने बहुत पेड़े खिला तुझे से यडों को, क्या सर, जो और पोलिस खिल रहे हैं, उसमें भी अरेस्ट करोगे, इतने साल की सर्विस में मेरी आखों कभी धोका नहीं हुआ है, ये पहली बार है, जो मैंने धोका खाया है, सुबा सुबा भाबी जी ने खाना नहीं दिया क्या, अबे गदे जवर्दस्टी के 25 बत बार, उस गोपी नाम के गुंडे की पूरी हिस्ट्री निकालूँगा, और उसकी जिंदगी ताश के पत्तों की तरा बिखेर दूँगा आँ, और एक्टिंग क्यों कर रहा है अबे पांडू, सरा सामने देखिया सर, हमारी आखों में धुल जोपनी की कोशिश की, आप ये नहीं चलेगा, आइसी जगा फसाऊंगा बेटा की तू, सीधे आकर मेरे जाल में गिरेगा देख लेना, पहले खुद तो बीवी के जाल मैं रात को खाने आँगा, अगर तूने खाने की कोशिश की ना, तो बहुत अंदर डालूँगा, सब चलो, अंदर चलो, चलो, ए पांडू, इस मिठाई के बॉक्स में अब मैं ये स्पेशल मिठाई डालूँगा, जिससे वो शाना गोपी तो क्या, उसके फरिष्टे भी पार नहीं निकल पाएंगे, हाँ, अवलदार पांडू, चुप-चॉप इस बॉक्स को उसके बाइक के बॉक्स में डाल दे, ओके सर, बॉड आइडिया, अलो, टीवी नाइज, हाँ साह, बोलिये, एड टीवी, बोलिये सर, टीवी 5, ये सर, एटीवी, अभी आया सर, एक का इगो देखा सर, अपने बालों में कैसे हाथ गुमा रहा है, गुमाने दो उसे, पाश मिट के बाद उसे सर छिपानी की जगे तक नहीं मिलेगी, जान ले, मिनिस्टर हो, कलेक्टर हो, MP हो, या ML हो, या MLC हो, मैं किसी को नहीं छोड़ता, जाहे मेरी पत्ती क्यों ना हो, अरे, ये कहां से आगई, चुडेल का नाम ये, चुडेल हाजर, ए, उपर करो, अरे, कहां जा रही हो, दुको, दुको, सर, तू अंदा हो गया है क्या है, तू जानता नहीं कौल है, ये मेरी इकलोती पत्ती है, सर, आपी ने तो कहा था कि कोई भी आए, उसे छोड़ना मत, चाहे मेरी बीवी ही क्यू ना, अरे, वो तो इमोशन में आखे बोल दिया, तुने उसे सचमान लिया, अरे, मीडिया वालो, आकर सुनला हमारे ओफिसर की बात, कानून के रखवाले, पत्नी के लिए न्याय करते, और पब्लिक के लिया अरे, शाने, गोपी ने तो, मुझे मेरी अगनी परीक्षा है, अगर तुने इसी वक्ट चेकिंग नहीं करवाई ना, तो ये सब मेरे उपर तूड पड़ेंगे, CBI वाले मेरी खाल उदेड देंगे, और मेरी नौकरी ये प्रेस वालेंगे, और इनके लिए मैं तुमारे समने जोग जाओ, इस वक्त मेरी बात मांजा, घर पर जाके जो करनाये कर ले ना, मेरी मा, मांझा, मांझा, प्लीज, प्लीज, प्लीז, तूप्रे पांदू, अपनी ओर आख्टिंग बं करता है कि नहीं, तुझे पता नहीं, ढगता सी postman रेटायर्मेंट में सिर्फ दो दिन बचेन है, तो तुझे भी रेटायर कर देता मैं, चल बॉक्स कोल रहे है सैप तुझ अपना मूँ बन रखना, ये लीजे, सब लोग एके खा लीजे, खाते रहिए प्रेस वालो, देखो मेरे हाथ में क्या है कोई इसे खाना चाहेगा, हाँ मूह बन रखने को आता, उन्हें जिन्दगी भर का मौन रखिया, क्या उसी की गाड़ी में रखने जा रहा था, तभी बीच में भावी जी मिल गए और मुझे मार कर ये बकसा चीन लिया और यही बात आपको बताने आया, तो आपने मुझे चुप करुआ दिया हूँ जो भी क्या मेरी इज़त की को धज्जिया उड़ा दी ना कुने प्यारे मीडिया वालो, कानून की रख्षा करने वाले अगर खुद ही ऐसी स्मगलिंग करेंगे तो हमारे देश का क्या होगा ये स्मगलिंग के बारे में आपका क्या कहना है सर आपकी पत्नी गुनेगार है सर आपकी पत्नी फॉस टाइमी ये स्मगलिंग कर रही है या इससे पहले भी उसने ये सब किया हुआ है के जवाब का हमारे देशा के इंटिजार कर रहा हैा जूप रहा हुझा तो चीर दूंगा नेवर चानून और मेरी निजर में सब एक सबान है यह आके दिखा के घूर क्या रही है चल अंगर चल आपने जवाब क्यों रही है सर असे मार क्यों रहा है पच्ची साल का फ्रस्ट्रेशन है डर लग रहा है पांडू चैनल बजली कर सारे चैनल्स पर भावी जी छाई हुई है मेरा खौफ खतम हो गया लगता है आपके घर में ये स्मगलिंग कितने दिनों से चल रही थी मीडिया को बताना होगा आपको सर क्या इस रेकेट में आपके सास तसुर भी शामिल है सर अपने इंफूरेंस से आप अपनी पत्नी को छुडाने की काफी कोशिश करोगे सर्वी प्रेस वालों को मेरा शाष्टांग प्रणा मैंने अपने सिद्धान्टों पे चलने की जो कसम खाई है उस वज़ा से मैं आज भुगत रहा हूं यहीं मेरी कानी है भाईयो उस औरत से अगर आप मुझे मेरी पत्नी से इंट्रोगेशन करने दे तो मेरी जिंदगी कुछ देर के लिए टेंशिन फुरी हो जाएगी इसलिए आप बाहर रिलाक्स करें कि अची साल का फ्रस्टेशन है बाद बैंकर होगा कभी न मिलने वाला मौका मिला है अच अरे वाँ मसा आ रहा है लगता है पूरी बडास निकालेंगे लगता है अरे वापर पूरे पच्ची साल का फ्रस्टेशन निकाल लिया डा से वे पांडी गवी गवी शेर को घास खानी पड़ती रहे तो कम से कम बाहर वालों को लगेगा कि तू नहीं मैं तेरी पिटाई कर रहा हूं इतनी आटिंग कर दे मेरे लिए अब भी बताती हूं आटिंग करवानी ह अब पूरी तैयारियां ठीक से किये ना पूरी तैयारी एकडम राप्चिक है बाप कली मुहल्य नुक्कर में तुम्हारे पोस्टर लग चुके है स्कूल में किताबे मंदिरों में प्रसाद अस्पताल में दूद और केले अनात अश्रम में कपड़े बटवा दिये हैं अच्छा अच्छा ब्लड डोनेशन कैम का क्या हूआ पूरे जिले से यू दिखटा हो चुका है इस मेगा ब्लड कैम को देखकर पूरे स्टेट में त यह मेरी फैन फॉलविंग देखके कहाँ वाले मुझे पॉलिडिक्स में ना भेज दे हैं अरे छोड़नार अरे क्या या सामने देखो क्या देखू कुट्टे का जनंदी ने और कुट्टे का नाम गोपी रखा है अरे यार कुछ समझ में नी आ रहा है लोग इजट दे रहे कि आज मेरी इजट का फालूदा हो रहा है बड़ा लफड़ा होने से पहले गाड़ी कुमालो गुमालो गाड़ी किताब अभी तक बटी नहीं सारी की सारी ऐसे ही पड़ी है या बाट ने का एक मक्षी तक इदर नहीं आ रही है और उदर इंदू अपने कुट्टे के जन्मंद्री पर टैप्स बाट रही है चलो चलो यह लो समाल कर रखना क्यां अब क्लीक्स बता त्यरी को एंटर के शीरुस बॉक लेजा वेंटा अब पर अब सुना तो लेंगे जाओ आपको लेके चलते हैं कैसे अनोखी अरक्तदान कर रहे हैं इस काम के बाद हम नाचेंगे और वो रोएगी और इसा करने वाले भगवान धरूफ है क्या कर लोग उनकी तारीब के फुल बांद रहे हैं और इतना ही नहीं तीस राजों से लोग इस रप्दान शिविर को देखने के लिए भारी तादाद में आ रहा हैं और लाइव शुटिंग चल रहा है चल बाजू में आट चल रहा है यह क्या बख रहा है रहे चलू रख लाइव टलीकस में मांगा अरे छोड़ना मैं किसी से ड़ता होता नहीं हूँ इस शौक के बाद मेरा जनम दे बरण दिन में बज़ा गया आखों की रोष्ट नी जा रही है कुछ अंदर हो रहा है धड़कने रुक रही है सारी दुनिया में पहली बार कुट्तों का रक्तदान शिविर लगाकर अमलापुर की इंदुने कई रिकॉर्ड्स बना दिये है खूण केवल इंसानों के लिए ही नहीं जानवरों के लिए भी ज़रूरी है कहकर दुनिया को एक संदेश देते हुए अपने इंसानीय जताई है इस महान काले के लिए घांव तो बहुत अच्छी बात है इंदु जैसी महान महिला का हमारे अमलापुर में जन्म हुआ ये गर्व की बात है ना खुशनसी भी वाली बात है ठीक है मेरा पूस्टर भी फाड़ दिया डेक यार क्या दिन आ गये कुट्टों ने हमारी क्या हालत बना दिये यार इतना महान कारे करने वाली इंदु जी को कई सेवा संगों ने सेवा भात्ती विशेश महिला और आदर्श वनिता के नाम से प्रुश्कृत किया है यह गोपी पिल्ले तेरे सारे की वज़े से वह हवा में उड़ रही है समझा अब इस शहर में तू रहेगा या फिर मैं रहूंगा तू क्यों रहेगा पे अमलापुर में एक ही गोपी रहेगा और वो मैं हूँ तूने तो मेरी जिंदी की परबाद कर दी अनो भाई मैं नि जिंदी की मुबारो को गुड़ नाइट दोभारा मता ना जा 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 अपनी जिंदी की जी ले तुम क्या कर रही हो तो में कुछ समझ में आ रहा है तीन लाख रुपए में कुट्टे का पिल्ला खरीद लिया बच्ची ती इसलिए जाने दिया उसके नाम संस्कार में 10 ला लाइन में खड़े होते हैं वैसी खड़े होंगे लड़के इसके लिए हमें हमारी बेटी पर गर बंद करो अपना तुम सब के लाट प्यार के चकर में यह भिगड़ गई है चोटी बच्ची है यह चोटी नहीं है अब शादी के लाख हो गई है अरे हमारे हिंदू अभी अमलापुर छोड़कर जाओगी तो हम कैसे रह पाएंगे अरे यार तुम सब मुझे और डर आ रही हो शादी को रोकने का अगर कोई उपाय है तो बताओ बोल उन तो खरीद लिया लेकिन पासवर्ड क्या है बताओ ना इसका पासवर्ड क्या है बुष्पा पी यू एस ए पी पी ए पुष्पा पुष्पा पासवर्ड पुष्पा है तो अज नीवस चैनल का ब्रेकिंग निवस क्या है क्या है अगा मूँदिखाय के लिए अने लडको ने अपनी आँखों की रोष्ट नी तो पन करो अपनी ये बखवास ये गोपी सच कहों तो मुझे शादी कर में कोई इंट्रेस्स नहीं है लेकिन अब बोल रही हूं एक हफ्टे के अंदर-अंदर मैं ऐसा लड़का ढूनों की चुद दिखने में तुमसे अच्छा भी हो और मुझे अपनी पलकों पर बिठाए उसके बाद ब्रेकिंग न्यूस क्या होगी पता है इतने धूम-धाम से की गई इंदू की शादी को देखकर गोदावरी में डूपकर गोपी और उसके सारे दोस्त मर गए चलो अरे जल्दी मरेगा यार इंदू कुमारी का घर कहा है तु बता पहले सीधे जाओ उसके बाद बाइए जाओ फिर मंदी राएगा उसके बाद नहीं मुड़ो समझे है ना ठीक जलो जाओ इंदू जी का घर कहा है जी ए अब बता पहले अधिर लेट और उसके बाद लेप इंदु कुमारी जी का घर कहा है और उसके घर जाके तो क्या करेगा अरे कारण नहीं जाते हैं का आपनी बेटी इंदु का सवैंवर कर वारा है और प्रिस्टा इंदु का घर कहा है अमेरिका आरे बहुत अमेरिका से आये टेक्नलोजी ब्रो सवैंवर फेस्बूक पर देखा ऐसे फ्लाइड में बैठा और ऐसे लैंड हो गया अगर यहां से तुम जल्दी से नहीं गये न त तो भी स्वैंबर में जा रहा है क्या अरे नहीं नहीं मेरे भूया खेस में काम कर रहे हैं और मुझे लाइन में घड़े होने को कहा है हां तो कुछ ज्याधा ही हो रहा है कुछोज ज्यादा ही हो रहा है कोई भी हो एक दिन में एक रिष्टा देखता है ज्याधा से ज्याधा दो रिष्टा दिंखता यार ये तो हदि हो गई जैसे कल ट्राई डे है और आज पीय कड capita भूंस bathroom ऋैस सेलाइन लाई किया तक है अमेरिका रुको रुको रुक जाओ शेवा भारती का घर कहां पड़ेगा अरे रेडी होकर तो आते हैं ताइम लग जाएगा ना गाहा हो है ना जी लेट होगे इसलिए यहीं से निकल जाएंगे यहां से भी भागो रहें कहां चलेगा यार भरी दोपहर में कभी दारों के अड़े पर आना पड़ेगा सोचा नहीं था मेरा तो सर फटता जा रहा है या जूज में सेवा बारती इंदुजी का घर का है अबार्ट करने वाली कुमारी इंदुजी का घर कौन हो तुम सब लोग आम दूले हैं चलियार कहीं भाग जाते हैं बहुत भाग ल अच्छा होना चाहिए और छोटे सब के लिए खाने का इंतिजाम करो हाँ ठीक है भाईया कि सेलरी कितनी है कि अ कि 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 आमेरियका में डॉक्तर है अपने अमना पूर्सण हे लेकिन अमेरिका में सैटल है भाईया रही परिवार भी है था उम लोग भी चाहते न भाईया इसे फाइनल कर दे कि अभाईया कि आपको पसंद है तो मुझे भी पसंद है डॉन सेलफी प्लीज दो एकड़ बाकी है आज एक बेच देते हैं एए हां बोली डीडी वाले एक लाख रुपे का क्या हुआ ये एक लाख रुपे ले और डीडी बनवा कर घर पे आजा भाई लोग नया फोन आया वो मेरे दोस्त को दिये थे वो भाया मैं जानता था कि तू जूटी बोलेगा ठ कर रहे हैं और यहां तेरी वज़े से पूरे गाव में हमारी इज़त जा रही है गोपी के लिए भी अमेरिका से रिष्टा ले आते हैं क्यों नहीं अरे अमलापूर में ही से कोई अपनी लड़की देने को तयार नहीं है अमेरिका में कौन पूछेगा इसे अरे यह अपनी मैं अपने पापा की डांट के वज़े से यहां से नहीं जा रहा हूँ मेरे एको को चोट पहुची है इसके लिए मैं एद्राबाद जाओंगा उससे भी अच्छी लड़की पटाओंगा और तब ही इस शहर में कदम रखूंगा उससे देखकर इंदु जल के राख हो जाएगी तब तक तुम भी सबर रखो यह बाई टेक ओफ कर रहे यहां रखना है क्यां पंशनक्रफन थाखना है आंगा है क्यां रखना है यहां थीक है के चलो भाए है जल भाई अब läuft है वह यह क्या वही है भी शंकर फोन उठाना यार क्या करें भून नहीं टायेंगे यह इस देखना दुबाला फोन लेगा डर अब क्या करें तो तो मुझे बस टॉपर लेने आने वाला था ना गाओं में हमें ये बहुत परिशान करता था और हम उती बात का बदला ले ले drastic वह पांथ मिनत का ब्लेक लेगा। इधल उधल तेह लेगा। पेल के उपर तीन बाल मालेगा। दो बाल तिग्लिद पिएगा। एक ताइ पिएगा। और फिल वॉन करेगा। देखना इसको कहते हैं पेवफाद दोस्त ओनलाइन तो है भासकर विनिंग एक्टिंग कर रहे अरे वास सुन्दर है अरे उसे के लिए तो खींचा है क्यों आई बड़ी लड़की के पीछे पागल मैं तुझे अच्छी तर जानता हूं मुझे तुमसे इस वक्त बात करनी है मैं तुमते बात तलना ताता हूं मैं तुम्हारी गली के आखरी घर में आई हूं यहां से गुजरते हर रोज तुम्हें देखती रहती हूं ततमे? तुम्हारे घर के इस्तरी वाले ने मुझे तुम्हारा फोन नमबर दिया है अथा, I love you, साथ में बीयल पीते हैं अभी मुझे तुमते मिलना है अभी अभी मिलना है? अले, तुभा तुभा पहली धाल का बीयल पीएंगे हम लोग ठीक है, जल्दी आओ ना, मुझे ओफिस के लिए लेट हो रहा है क्या बात है, मिलने के लिए उताओ लिया है तो बोलो कहा आन है मैं घसीटा होटेल के पास हूँ, दस मिनिट में आजाओ आओगे न उत्ते पहले पहुंदाओंगा फिर बार आजा बेटा, फिर तुझे घसीटाओं मेली कितमत में हैता होगा, मैंने तोता ही नहीं था एक काम कलता हूँ, अभी तेक होटल बुक कर लेता हूँ हाँ काओगी, काओगी उत्ने तो यही दगा बताई थी, कहां चली गई उता, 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 नहीं ता ये यह खोग है एद्या अले भाई तू यहां पल होटेल बुक करेगा यार कौन अगया इस वाक्त ब्रो यह तेरा गाल लाल केसे हो गया तुमाल भी होने वाला है इसकी अग्या अग्यादित लगाते लेकिन तूने तो लल्की को पताकल अमला पुल लाने की तर्द लगा दी क्यों अगर तुने अपना मूँ बननी के ना तो उसके साथ अभी डिटवा दूंगा और कर्वाँगा यहिज आए एक्सक्यूज मी हाँ येस आप सिंगल है हाँ यानि आपका कोई बॉइफ्रेंड नहीं है अहां नहीं है मतलब जगा खाली है हाँ है तो क्या मैं अपलाए कर सकता हूं अफकोस देखा तुन्हें अमाली पिकल नहीं अपना काता कोल रहा है अब तो धंदा चलता ही रहेगा प्यार के बारे में अब सब लोग मुझे प्रपोस करते हैं तब में और अब में फर्क क्या है जस्ट स्मॉल सर्चरी हो खूब सूरती के लिए है यानि कि तुम वह तूइन वन हाना नहीं अरे सुनना प्रियार कैसा शहर है आदमी औरत में फर्क ही पता नहीं चलता है मैं तुमसे ब्रेक अप मुझसे किया और शादी किसी और से कर रही हो बस हमारा प्यार खाताम हो गया इस बड़े शहर में हर मिनिट में ब्रेक अप होता है और हर मिनिट के बाद वही लड़की मेक अप करके वापस निकलती है नया लड़का ढूडने के लिए तुझसे अच्छे लड़की ब्रेक बाद शॉपिंग मॉल में गूम रही है अरे मिल जाएगी ब्रेक आप मेटू तू लेट गूपी स्नूपी तुम्हारे कुट्टे का नाम है नहीं तो मेरा प्यारा सा नाम है यहां चिपक कर खड़ें सब देख रहें पब में कोई मुश्किल नहीं होगी यह जाएग। जारे लोफर अम देंगे पहला हना है तुम्हारा है तुम्हारा है दैंस अब यह आप्छार्ट यह अब ही लेकर आया था और किर गई सॉरी भी बोला मेरी फिलिंग का भी खयाल करना ऐसा कुछ नहीं है यार मझे लगता है यहां सॉरी भोलना भी घलत है अ सॉरी बोला इसके लिए सॉरी आ भाई सॉरी कैंसला सॉरी कैंसल तेरी वज़य से ही तेरा सर फूट आया भाई किसीने कहा है कि आलसीपन बहुती बुरी आदत होती है अज उसे बुरी आदत की वज़य से मेरा भला हुआ कभी कभी बैड भी गुड होता है क्यों रहे गुंडे भाई लोग मैंने सही काना कि मार खाने के बाद ही समझोगे अरे एक तो उसका धक्का लगा मैं दारू लेकर आ रहा था वो गिर गई फिर भी मैं दुखी नहीं हुआ दूसरी लाकर पी रहा हूं और अब तुम लोगों को प्राब्लम हो रही है यही अपनी दोस्ते यही अपना प्यार है क्या भाई लोग लगता है मार खाने के बाद ही तुम्हें दारू अजम होती है मैं गोपी हूँ अमलापुर से सब के तबले तोड़ डालूगा यह तो काम गलत करता है सुद्रे गली सुद्रे गली अब तू देख हम तेरा क्या हाल करेंगे मारो इससे जिसके पास बल होता है न वो बल इस्तमाल करके मारता है लेकिन जिसके पास इगो होता है वो अपने दिमाग से मारता है रुक रहे असल में इस लफड़े की जड़ तू ही है इस मदू ने तो पूरी प्लान को मिट्टी में बिला दिया एक और दिन वेट करते ना पूरी जादाद लेकर अमेरिका भाग जाता अबे ओए तुम मुझे सपोर्ट करने के बजा इस जिंगुर को सपोर्ट कर रही है अरे ओ मेंटल वो मेरी गर्लफ्रेंड है क्या और ये सच बोल रहा है क्या हां है तो मेरे साथ प्यार कर ले बदू कर्ज में फसा है फोन पे तो उसे गालियां दे रही थी तुम्हारी जैसा फ्रॉड कॉल था मेरा फ्रॉड कॉल था तुझे केसे पता मॉल में जैमर्स होते हैं इतना भी नहीं पता उस लड़की के शॉक के बाद तो जितना भी प्योग कम है बिल्कुल ताई यहां लड़किया कमाल की ने है यार औरे यार यार एक भी टेबल खाली नहीं है चल कहीं और चलते हैं लुकना कहां दाला है बत एक मिनट में क्या कर लेगा यह पादल तेली गर्ल प्लेंट किती और के दाथ भील पी लेए आपल आजा यह तो पूली दगई खाली हो गई यार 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 यह तो हद हो गई एक पैसे में दो जंग खा सकते हैं हमारे गाओं में उतना खाना मिले तेलों में यहां हल तीद महंगी है वेतल भाई को बोतल तीन देसी दारू की बोतल ले गया अब जाए बैट जाए अमलापुर से अमलापुर से बैट जाए बैट जाए अरे टेंशन मत लीजे जाए जी चीज तेक बेवडे को फाइस्टार में लाएं के तो ऐसा होगा यहां की सब्ते महेंगी ब्लैंट पाथ तिकन तंदूली और ताउत इंदियन नौत इंदियन जापनीट अमेलकन टाइलन जो भी यह ले आओ जब पुछ अपना भाई अमलापुल जाया है कि अमदना को सर थोड़ी देर में रेस्टोरेंट बंद हो जाएगा लास्ट ओरो दे दीजे मेले पाथ अतली मौदलों का नंबल है यह आप क्या बुर रहें सर लूम तल्वित मिलेगी क्या जोग अच्छा था अब मैं बिल लेकर हूं तुलिया निकल है यह लीजिए सर बिल कार्ड या कैश सर नहीं लाया तो कैश दीजिए सर कैश तो अब तो तब दिदितल होता है ना क्या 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 कलना सर इन्होंने खूब दबा के खाया पिया पर बिल मांगने पर पैसे नहीं दे रहें जब उन्होंने ओडर किया तब तुम क्या कर रहे थे हैं मैं सर्विस कर रहा था सर इमिडियेटले इन सब लोगों को बाहर निकालो और इनके पहले साफ़ी को बाहरे है तुम लोग इसे गर्मी भगाने वाली ठंडाई समझ रहे हो जो इतना ज्यादा पीते जा रहे हो तुम्हें स्टेशन ले जाकर जब तुम लोगों के अच्छी तरह से धुलाई होगी तो सारा नशा उतर जाएगा ए कॉंस्टेबल दलालाम ते तलाओ ना तुम दोनों कहते हैं … ड्री आला आ जघे जब में फूटी कॉडि नहीं है और फाइस्ता हव्रतल में फाइस्ता है व्रतल में पूली स्टेशन ले जाकर धूड डालेंगे तुम लोगो को गोपी की इज़ट का क्या होगा सब लोग पेपर में देखेंगे टी वी में देखेंगे गोपी की इज़ट चली घेंगे गोपी पट्राइक एक में एटल ये ललगा कबलाला है काली लोको रोको रोखो कि यहलो मेरे नई पांसो गिन्वा अले मेली तलब दे शंकर चंद्रा सिर्फ एक हजार रुबे फाइव स्टार होटल में तुम लोगों का बिल अठाइस हजार हुआ है 10% के हिसाफ से 2800 तो मिलने चाहिए ना अगल आप इतना पलेतान तलेंगे ना तो हम लोग अपने थात में पीलेंगे नहीं चंकर चंद्रा मुझे जीने का हक नहीं है क्या मेरी बीवी का नौवा महीना चल रहा है डिलेवरी वने वाली है उसका खर्चा कौन देगा मैं कहां क्या बात है आज एक भी लड़की दिख नहीं रही है अरे एक भी अच्छी नहीं है क्या बात है यह अच्छी है यह तो जा रही है अरे अरे महीं कौपाइब दिए रहे रहे विए चुछ नहीं है कि में अधर बड़ तुछ पहर प्रण विए श्कॉर अधर अधर में पुछ नहीं है कि अधर नहीं है थांक्यू बढ़िया चीची कितना मैनर्लेस लगाए अटिंग जाए मस्त बनाई आंकाल याल बोला एक घंटा लेट हो गया अब तक तो वह घर चली गए होगी इतकी बात कर लाए नई लड़की यार एक दिन जाता न वह पढ़ जाती मिस्स कर दिया तुम दोलों के वज़े से हुआ अजी आलाम क्यों नहीं बजा डिस्टरबंस होगा सोचकर मैंने वह बन किया था अगल तुझे दान आया तो दा शर्त हार जाओंगा लगता है इसके शर्त के चकर में हमें जानवरू की तरा धो रहा है तो आप क्या अकल है चुप चाप जानवरू की तरा सोचाते हैं चल अब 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 इतना टाइम नी है जल्दी बता दे तोना है वह लड़की ह हमारा एड्रेस कैसे मिला रात में फॉलो किया तो रात को बताना चाहिए ना तब सही है यशा नहीं तह नहीं कर पाई थी तुम्हें मुझे में किया पसंदाया तुम्हारी जल्दबाजी मैं सच में लकी हूं मैं तो में बहुत लकी हूं और कितनी दूर है जहां किसी को ना मिलें अगर मिल गए तो फिर सब काम से गई इतना हिम्मत वाला कौन है जो दूसरी कार में मेरा पती है क्या पती अरे गाड़ी रोखो ना क्या तुमारी शादी हो चुकी है एक मेहने पहले एक मिनिट पहले पताना ता यह था ना कि जारे गाड़ी रोगते वर्णा इस गोनी बार दूंगा सर पे बिंदिया नहीं और माथे पे सिंदूर भी नहीं मेरा पाति मुझसे प्यार नहीं करता दा मुझे तुम्हें कोई इंटरस्ट नहीं है यू आप तो रुख जा हमें बाद ये उता दो अरे बापने पुलीस की जीप तुम्हारे पती ने कंप्लेंड कर दी ना मेरे पती कंप्लेंड नहीं करते पड़ाही में लास्ट है क्या एंकाउंटर स्पेशिलिस्ट है वो अरे एंकाउंटर कर दूंगा अले मनूद लोद हम फाइब साथ में बीयल भी आ कलते थे मैं कहता हूं कलते ये लोगा माला कून पी जाएंगे अरे मुझे पता नहीं था कि ऐसा लपड़ा हो जाएगा शादी शुदस्त्री को मैं बहन के बराबर मानता हूं क्या बहन समाजवालों को पता चल गया कि मैंने ये किया है तो लोग मुझे आ डालेंगे ब Techno समाज से मुझे कोई लेना देना नहीं है कहां ले जा रहा था मेरी बीवी को देर मत किजिए सर चलाइए गुली चलाइए वरना मैं जो सच बोलूँगा शायद वो आप बरदाश नहीं कर पाएंगे क्या है वो सच आप गलत कर रहे हो सर गलत तूने किया है या मैंने आपने सर 100 परसंट आपने किया है हर पल जंता की रक्षा के बारे में सोचते रहते हैं शादी की एक महिने बाद ही पतनी क्यों भाग गई घर से एक बार भी सोचा है कभी घर से भागनी की जरूरत मेरी बीव क्यों है उसका पतिय्व पवरफुल पॉलिस इंस्पेक्टर है लंका है दे पाहे एंड लेकिन मुठी भर प्यार भी नहीं बना पाए आखरी बात बताता हूं सर आपके पास पत्नी से प्यार करने का वक्त नहीं है और इनके पास धेर सारा वक्त है जिसमें आप नहीं है अरे बस करो अपनी बातों से और शर्मिंदा बत करो सोच रहा था मैंने उसे सब कुछ दे दिया है पर असली चीज़ तो अतली दीद के है प्यार की बात कर रहे है अच्छा प्यार प्रिये आज से मैं घर में वोटी करूंगा ताइम मिला तो ही ड्यूटी करूंगा भाईया एक हजार रुपे दो ना आज की जमाने में अगर कोई अच्छा काम करता है तो उस इंसान के साथ मैं सेलफी लेकर अपने कलेक्शन में एड कर लेती हूँ जो मेरे लिए मैमरी बन जाती है एक्चुली ये मेरी होबी भी है, ऐसी भी होबी होती ही क्या, इस लड़के में बहुत सारे लोगों से पैसे मांगे थे, लेकिन सिर्फ आप ने उसे पैसे दिये, कम सी कम पैसे मांगने का रीजन तो पूछ लेते, रियली, you have a great heart, okay, okay then, thanks, it's really nice meeting you, bye, अरे, रुकिये, रुकिये, हलो, मेरी बात तो सुनिए, क्या हुआ, आपका मोबाइल नमबर दीजिए, सॉरी जी, मैं एंजान लोगों से किसी टाइप का रिलेशन मींटेन नहीं करती, सुनिए, कम से कम हम दोनों की सेलफी तो भेज दीजिए, ठीक है, आपका नमबर दीजि 590, 390, गोपी, अमलापुर का गोपी लिखिये, गोड, गोड, बेज दीजिए, भूलिएगा मार, शहर में अच्छी लड़कियों की कमी नहीं है, आइटम डांसर को देखने जैसा, क्या देख रहा है ब्रो, ये तो, मोदे वर्याइट, हाई, हिलोईन लग लिए, कितनी कुपतूलत लल्की आकिर तुझे मिली के थे, अब देखना उत इंदू और उत की गैंग का क्या हाल होगा, हमाल गोपी के ताथ, इसे देख के वो लोग, ए, ये तो क्या कर रहा है, तुने वो पोदो कीती थी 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 ना, मैंने कतापा को सब्सक्राइब कर दिया, तुने वैती तैलपी क्यों की थी, क्या तम दुम है, लगता इतकी ततक गई है, अत्ता कलो तो मालता है, वो भी मारता है पागल कहीं का, ए, देखो, गोपी है, वो भी लड़की के साथ, खुबसूरत है ना, गोपी सच में टैलेंटिड लड़का है यार, शर्थ के मुताबिक हाइदराबाद जाकर उसने एक खुबसूरत लड़की को पटा लिया, हाँ यार, वो अच्छा है और हैंसम भी है, उसकी जाल में कोई भी लड़की फंस सकती है, हाँ यार, सही का, हुच भी कहो, यहाँ इंदू, वहाँ गोपी अपना घर बस अब तक तो वो फोटो देखकर दुख बरा दिल लेके तडप रही होगी समझा, तडपना ताय होते हैं, अंगल शूतर पहनेगी ना, तभी वो मुझे याद करके सोचेगी, मैं गोपी को सबक नहीं सिखा पाई, और यही सोचकर वो दिल ही दिल में तूट जाएगी, उसक अचेंचीननी के वज़े से, आज मैं फुली सेटिस्पाई होगी, आखिर इसका इगो फुली सेटिस्पाई होगी, वो शादी करने के बाद फुर से अमेरे का चली जाएगी, और मेरे दियोए शौक की वज़े से, वो हमेशा सत्मे में रहेगी, इसकी को फुली इंजाए क करूंगा, और वो अमला पुर में नहीं है, सोचके, हसी का मुखोटा परेंके, सारी जिन्दगी जिन्दा अलाश बनके जिऊंगा, है, क्या बोला तुन्हे, वो आकली बात, आकली बात बता, मुझे गोपी चाहिए, मुझे सिर्फ गोपी चाहिए, जिन्दा लाथ कौन है, क्या बोला है तु, साचे तो कहा, अगर वो अमलापूर में नहीं होगी, तो वहां में जिन्दा लाश बनकर ही रहूंगा, अरे इंदु, तो रो क्यो रही है, बताना क्या बात है, बोल क्या गोपी ने, कुछ तो बोल यार, मैं उसे अपनी जान से भी जाद अप्यार करती हूँ, उसके बिना मैं, मैं खुश कैसे रहूंगा, किस से जगडा करूंगा मैं, किस के साथ मजाग करूंगा, पाने के बिना मचली तडपते है न, वैसे ही, आज मेरा ये दिल तडप रहा है, अरे यार, इतना प्यार दिल में रखकर, तु इंदु को ये मात बता क्यों नहीं पा रहा है, वो ना करेगा, इस डर से मैंने कभी नहीं बताया, तो फेर आप क्यों बता रहे हो, उसे किसी और लड़की के साथ देख कर मुझसे बर्दाश नहीं हुआ, मेरे दिल में सिर्फ वही है, लेकिन उसके दिल में मैं नहीं हूँ, मैं उसे I love you कहूंगा, तो वो इगो की वज़े से ना कहेगी, ये सारी बाते आप क्यों बता रहे हैं, पहले क्यों नहीं बताया, बहुत देर कर दीशने, इस शादी के लिए मैंने हाँ इस नहीं की, ता कि मुझे बता चले कि मैं उसके दिल में हूँ या नहीं, जिद में आकर बहुत बड़ी गलती कर बैठी, अब गोपी का चैप्टर क्लोज हो गया, क्लोज नहीं वा, क्लोज नहीं वा भी, क्या बोला अब यह जाए, तेला म्याल काम्याब होगा, यह मेला यकीन है, तादी के लिए वक्त है अभी, तुबा निकल डाना, उसके गल पोहंग दा, देख, तुझे डाना होगा, मेली कता मैं तुझे, जा यार, एक टिकेट अमलापूर के लिए, काका, अमलापूर वाली गाड़ी कहाँ, एक नमर पर खड़ी है बाबुजी, तुने तो मेरी, मेरी, तुने जा सकता है , तुने जा सकता है, तुने जा सकता, कर दो चैंडे क्रिप्धिया ध्यांदे, ट्रेन नंबर 12727, विशाका पत्नम से हैधरबाद जाने वाली गुदावरी सूपर फास्ट एक्सप्रिस, थोड़ी देर में प्लार्फॉर्म नंबर 2 से रवाना हो रही है सुनिये, मैं आपके फोन से कॉल कर सकती हूँ, ठीक है बेटा वही होगा, थोड़ी देर के लिए स्विचाफ कर दूगा तो फोनाना ही बंद हो जाएगा हलो, हलो, दिव्या, मैं इंदु बोल रही हूँ, इंदु हाई, कैसी हूँ तुम, ये नंबर किसका है, अभी मैं हैदराबाद में हूँ, हैदराबाद में, क्या हुआ, एनी प्रोब्लम, प्रोब्लम ही तो है यार, तुम उझसे मिल, फिर मैं तुछे सब बताती हूँ, अ कि वरकिंग मुवमिन्स होस्टल में रुख जाओ, तब तक मैं आ जाओंगी, नहीं लेकिन वो, तुम घबराओं अपिंदु, यार, कमिंग, हाँ, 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 ये सस्ती चीज पी नहीं जा रही है, अपने सची दानन को कॉल कर जल्दी, हाँ, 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 हाँ, बोलो शंकर, अले हो कहाँ, हम लोग तमाला इंतिदाल कर ले हैं, गल्दी से आजाओ, अरे बहुत टेंचन में हो यार, मेरी बीवी कविता जोलर्स में गई थी, वहाँ एक नेकलेस की फोटो लेकर, मेरे पास एस्टिमेट भेज दिया है, और उसके बाद से तीन दि होगे, उसका मोबाइल स्विच आफ पता रहा है, मुझे बहुत टेंचन हो रही है यार, वो जब तक घर पर वापस नहीं आती, मुझे चैन नहीं मिलेगा, और मैं ड्यूटी जॉइन नहीं करूँगा, स्वारी यार, तब तक तुम लोग सस्ती दारू से काम चलाओ, यह सब मुझे ऐसे क्यों देख रहे है, यहां पर यह इतनी भीड क्यों है, इंदू कहा है, बोल, बोल हमारी इंदू कहा है, बोल, क्या हुआ है, इंदू को, अब कुछ जानने के बाव जूदे नाटा क्यों कर रहा है, यह रुख जाओ, अरे समस्या का हल जगडे से नहीं होता है, क्यांती से होता है, इसने जो काम किया, उसके लिए इसके टुकड़े टुकड़े कर देना चाहिए नाइडू जी, एक बार पंचैत की सवा में आने के बाद सब को यहां के कानून का पालन करना पड़ेगा, आडू जी, जब यह लोग सीधे हमारे परिवार का सामना नहीं कर सके, तो मेरी बेटी को अपनी बातों में पहला फुसला कर यकीन दिला कर, धोके से ले जाकर मेरी इज़त उछाल दी, गाओं में सब के सामने हमारा सर जुका दिया, ऐसा किसी भी परिवार के साथ नहीं होना चाहिए, बताइए इंदू को क्या हुआ है, क्या हुआ, खुद पर लो, पिता जी, मुझे माफ कर दीजिए, मैं गोपी से बहुत प्यार करती हूँ, उसके बिना जी नहीं पाऊंगी, मैं उसके पास जा रही हूँ, मुझे ढूनने की कोशिश मत कीजिएगा, आपकी बेटी इंदू, मैं हस क्यों रहा है तेरी, रुख जाएए, गाओ में ऐसी समस्या आएगी, मैंने कभी सोचा भी नहीं था, आप किसी भी तरह की चिंता मत कीजिए, इस समस्या का समाधान गोपी करेगा, यही मेरा आप सबसे निवेदन है, अमारे परिवार के एक सदस्की वज़े से किसी को तकलीफ हुई है, इसके लिए मैं शर्मिंदा हूँ, बेटी के घर छोड़ कर चले जाने का दुख जितना उन्हें हो रहा है, उतना मुझे भी है, बेटियां घर का सम्मान होती है, ऐसे मैं परिवार पर क्या गुजरती है, मैं अच्छी तरह से समझ सकता हूँ, पर इसका आरोप मेरे घर पर लगाना, यह अच्छी बात नहीं ह फिर भी मैंने फैसला किया है, कि आज से गोपी के साथ हमारा कोई रिष्टा नहीं है, चलो यहां से भाईया, हमारे इंदू वो हमारे परिवार को ठुकरा कर जा चुकी है, हमारे लिए मर चुकी है वो, जाना दो सबने डाटा इसलिए बुरा लग रहा है ना, इंदू मुझ से प्यार करती है, यह जानकर खुश होई, इंदू प्यार करती है, पर यह कैसे हुआ, यह यह सब्सक्रान कर चुकी है, यह माना मरे सब मामा मरी बना मरे सब डरी दसाँ सब माना मरे सब मामा मरी बना मरे तुम लोग यहाँ? तुम लोग उनकी वजह से मेरी नौक भी चली गई फाइ स्टार से नो स्टार पे आ गया पहले पैसे दो फिर तुम्हारी सर्विस करूँगा ये ले क्रेडित काट काफी है हाँ हाँ ओके सर आज तो आपने बहुत बड़ा बिल बड़ा दिया तो और क्या सर काट डीजे सर अब पिछली बार मेरी सारी पगार आपके खर्चे में चली गई मेरा भी कुछ सोची है सर हाँ दो मलदी द्वाइब कर ले से लेड़ा है यह काट काम नी कर रहा है तो थोड़े लें नहीं चल रहा है सार दूथला देंग ना यह भी दान नहींद है सार संब्स्क्रास क्से कर लोग कर दो सार शर पैसे उदोगेरी साड़े स cupboard मुझे डोगरी जाईगे तो चल रूफल में फिर नमस्ते इस बंधनी सारी बहुतियों उन्ह草न सुल्मत तुम लोगोंने जितना पिया है और जितना खाया है इतनी चीजे तो हम Pulis Station में एक disciplines में भी नहीं खतम करते तुम लोगों का पेठ है या फिर कुवा है इसका फैसला पुलिस स्टेशन में करते हैं कॉंस्टेबल्स जीप में डाल दो इने ये लो पांतो शंकर अगली बार कॉन से होटल में आऊं बता जे ना अरे गेट तो बंद हो गया कोई दिख भी नहीं रहा है हलो कोई गेट खोलिए प्लीज कान हो बेटी तुम यहां एक होस्टल में रहती हूँ मैं लेट हो गई तुम यहां का गेट बंद हो गया तुम लड़की हो इसलिए तुम यहां सोजाओ मैं वहां सोजाता हो करते हैं किसे फोन बच रहें यार अच्छा कर दो है कि फोन बच रहें किसका फोन बच रहें एक बार तो अठार्या वो फोन मेरी इंदू की निशानी है किसका फोन होगा अरे प्लीज उठाना यार गोपी गोपी का फोन है क्या पासवर्ट होगा भाई फोन तो खरीद लिया लेकिन पासवर्ट क्या है पुष्पा सुनो ना इंदू सीधे तुम से बात करने का मौका नहीं मिला तो मैंने सूचा जो तुम से कहना है वो फोन पे ही रिकॉर्ड कर लेता हूँ दिल को थुड़ा सुकून पहुचेगा ये जो फोन है ना मेरी जान है पता है क्यों? क्योंकि ये तुम्हारी वज़े से खरीदा है तुम्हारी निशानी के रूप में एक ही तो चीज है इसलिए इसे मैं खुद से कभी दूर नहीं कर पाता जब भी देखता हूँ तुमHारी शैतानी और तुम्हारी शरारत ही यादाती है इंदू तुम्हरा प्यार मिलना मुमके नहीं कि अपनी परेशानी में मैं किसी को नहीं बता सकता मैं सोचता हूँ अगर यह फोन कहीं खो जाये और तुम्हें मिल जाये तो मेरी सारी परेशानिया तुम तक पहुंच जाएंगी और तुम समझ पाओगी कि मैं तुम्हें कितना प्यार करता हूँ एक बात और, हाँ, तुम पे ले रंग की साड़ी में खूबसुरत लग रही थी, लग रहा है मैं आज राद सो ही नहीं पाऊंगा आज राद सो ही नहीं पाऊंगा अजय को अजय को अजय कर दी गई है जिसकी हत्या हुई है वो सोशल अक्टिविस्ट पूर भी है जी लेटा, एटीम से पैसे निकलने को नहीं आते, मेरे मदद कर दोगे जी अभी आता हूँ बोलिए मैडम एक रीचार्ज करवाना है नमबर बोलिए नमबर है 9533-590-390 मेरा मोबल स्विश्ट आफ हो क्या है, चार्ज कर सकती हूं क्या हाँ, ठीक है लेजिये माजे, संभाल कर रखना तुम्हारा बहुत बहुत चुक्रिया गोबी गोबी गोबी, गोबी गोबी गोबी, रुको गोबी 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 कि वह पूर्ण करो एंफिरन्स को बलाओ क्या हुआ है इंदू ओ गोड़ इंदू गोपी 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 इंदू क्या हुआ इंदू मैंने गोपी को तेखा था गोपी कौन है कम ओन, असल में हुआ किया बताओ ओ नो, मोबाइल वह तुम्हें भूल गई मैं कॉल करती हूँ, ठीके? हलो, सुनिए का चाहिए मेरा मोबाइल अंदर रह गया था दुकान अभी बंद है, सुभा आईएगा ए भगवाद, उन चोरों की वज़र से शेहर के सारे बाज मेरी नौकरी चली गई है दर्विय ही एक बार बचा है इन्हें इस बार में आने बिल्कुल मल देना बगवाद सुनो पेट में गडबड हो रही है टेबल नमर तेरा पड़े से सर्फ कर दो ना प्लीज बार से जाना तू बात्रूमें बटता है बचीवी दारू पीना बन कर दे तब तरह पेठीक रहेगा लादे मुझे जल थैंक्यू आरा है आरा है वही आरा है मूत पाले एक्स्क्यूज मिसर अबे चोरो तुम लोग यहां भी आगे मैं तुम्हें तुम्हें बिल्कुल नहीं दूँगा अले तुम्हें गस्तमत की दालू लेके जाना पाप है रखो जादे जादे मैने जादे हमें हमाली दालू ताइए यह लेकल डाला है कहो वापत कले ठीक है एए इनने सर्विस दो मैं को सर्विस नहीं दूँगा मैं बोलना हो दो सर्विस नहीं दूँगा मुझसे उची वाज में बात करेगा नहीं दूँगा बोला ना मुझपे हाथ उठाता है सर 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 क्या करूँ सर स्टेशन में आके मैंने ऐसा कर दिया सर मैं क्या करूँ सर इन लोगों की वज़ासे मेरी नौकरी चली गई है तुम लग क्योदों आप पात जाते हम में दौकरी करता हूं क्यों ठॉब आसे निकलो बात किज़े सर मेरी डौकरी मैं ब ह only 000 चहर में धोकदरी बहुत ज्यादा हो रही है ऑन जारा-हिल्स के A.S.I.S.N.阿ayate कुछ के कुछ यूपको का ग्रुप बना कर फाइस्टर होटल्स के हाईटेक बार्स में भेज़ कर उन्हें तब यसे दारुपीने के लिए बोलते हैं उसके बाद बिल नहीं बढ़नाय कहकर अरेस्ट करने का नाटक करके उनके पास से पांस्तो या हजार रुपय का नोट लेकर छोड़ देते हैं कुछी देर पहले सतना को रेड हेंडेड पकड़ने वाले कमिशनर ने बताया कि यह सकेम शंकर और नल्ला बाबू नाम के दो आलसी जुगों ने शुरू किया है फिलाल कमिशनर ने उन्हें पूरे शेर में ढूरने का आदेश दे दिया है आप देखना है कि पोटो दिखाएंगे क्या है या नही इन्हें कितना भी मार लो इससे ज्यादा रिकवरी नहीं हो पाएगी इसमें से सिम निकाल कर नए सिम डाल देना स्कायम के सूत्रिधरे सत्यनाराण के बारे में जानते हैं बोले सर मेरी पत्नी ही मेरी दुनिया है और अपनी सेलरी के साथ मैं बहुत खुश था ऐसे में दो चोरों ने मुझे इस धंदे में लाकर मुझे बरबाद कर दिया सुनिए कमिशनर सर मुझे एक गंटे के लिए लाकप से बाहर कर दीजिए मैं उन दोनों का मडर करके फिर से वापस आ जाओंगा सर तो देखा आपने खुनी का खात्मा करनी के लिए ये कमिशनर से परमिशन मांग रहे हैं और कमिशनर इस सोच में डूबे हुए हैं कि वो इन्हें परमिशन दे या फिर नहीं यह प्रे इसने तो मीडिया के सामने मेरी इज़त खड़ाब कर दी इस पर इतने सारे केस लगाओ कि जिन्दगी पर अंदर ही शड़ता रहे हो किस अरे मीडिया के सामने मुझ खोलना इतना खतरनाक है पुली स्टेशन में प्रैस को क्या-क्या बोला जा रहा है आप देख रहे हैं न माई बाफ मीडिया से एक मिनिट और बात किया तो मुझे फासी हो जाएगी मैं मुह नहीं खोलूंगा अब सुनिये कल में अपना मुबाइल यहां चार्जिंग पर रख कर भूल गई थी हां मुझे पता है आपका फोन पुरा चार्ज हो गया यह लीजिए थैंक यू सो मुझ थीक है थीक है पर बात करता है तो अब नहीं दूंगी इस सुम्बर में कौन सा इक है ए क्या जानता है असल में रामपूर की हुमें मुझसे अकर पंगा लिया ना तो तेरी खाल खीच कर दूप में टंगा दूगी तो बुढ़िया इस रोड से है अबे बुढ़ी वारत पर अपनी ताकत क्या दिखा रहा है पहलवान के जैसे आया है जवान है ना तो उससे ही लड़ता हूँ सब्सक्राइब करने के जगा तुम लोग यहां पर इको दिखा रहे हो शांत रहनी वाली जगा पर जगड़ा कर रहे हो क्या पर शानी है तुम्हारी यह वह अमारे बीच में क्यों बोल रहा है रहे तुझे भी लगा हूँ क्या यह मुझे लगाएगा इतना बड़ा हो गिए तू कौन से दिया का है पर बदेगा तेरे को बाई और यह एक बात बोलता हूँ सुन ले इस एगो को घर में रखकर अपने दुश्मन से प्यार कर लाइफ अची चलेगी समझागा सभाई तो जा फिर जाकर गराग देख चल जा अरे जा अरे बेटे तुम्हारा हाल देखकर लगता है कि तुम हैदराबाद में नाया आया हो कौन से गाउं से आया हो यहाँ पर जी मेरा नाम गोपी है मैं अमलापुर से आया हूँ क्या अपने अमलापुर से हाँ अरे वहां की हरियाली, नारियल पानी, बहते जर्णे, सुखी मजली, गोदावरी का पानी अरे उस स्वर्ग के बारे में तो बात करते करते पुरा दिन ही खतम हो जाएगा चलो हमारे घर चलते हैं, वहाँ चलकर बाते करेंगे जी नहीं सर, इतना प्यार दिखाने के लिए बहुत-बहुत शुक्रिया सर अरे तु एसा क्यों बोल रहे बेटा, तुझे देखते ऐसा लगा जैसे तु मेरा छोटा भाई है चलो वो सर ठीक है, ये लो, ये काड़ रखो, इस हैदराबाद में तुम्हारा एक बड़ा भाई है, ये मत भूलना अच्छा बुरा जो हो, बस अपने भाई को एक फोन कर ले ना, भाई आ जाएगा, ठीक है न, ये गाड़ी निकाल रहे तुम्हारे सामने मेरी जबान छोटी पड़ जाएगी, यही सोचकर चुप था मा, चिंता कहीं का, वो सब तो ठीक है, लेकिन रंगा अपनी मंगा के लिए लड़का कैसा है, बहुत अच्छा है मा, मैं कह रही थी न, तेरे दिमाग की बत्ती जलती ही नहीं है, पागल कहीं काः क्वारे सामने मेरी जबान छोटी पड़ जाएगी, मुबल कर, अरे बेटा, रुख जा तो, नहीं मेरी बात तो सुन, नहीं मेरे बाता मा, अरे रंगा, ये तो गोदावरी का बेटा है न, हाँ мा, तुम सही के रहे हो, ये वही है, अरे सुनिए बावु, गोदावर का बेटा है ना क्यों बेटा तुम बिना कुछ बोले वहाँ से चले गए वो मुझे एक जरूरी काम याद आ गया था ठीक है बेटा मैं एक बात पूछ रहे हूं बुरा मत मानना हां मेरी मंगा के लिए रिष्टा देख रही हूं एक अच्छे लड़के को ढून रहे थी लेक कीजिए मैं हमारे गाउं की लड़की से प्यार करता हूं वो भी मुझ से प्यार करती है लेकिन वो खत लिखकर हैदराबाद आ गई है उसी को मैं पागलों की तरह ढूंड रहा हूं है भगवान मेरी मंगा बदनसीब है कौन है वो नसीब वाली लड़की इन दो करता है मुझे को सताये कोपी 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 करता है करता है सर ये सब क्या हो रहा है हमने क्या गुना किया सर अच्छी आक्टिंग करते हो गोलियों से भून के रख दूगा सर आपको कोई गलत फैमी हो रही है सर मैं हमलापुर से हूं मेरा नाम गोपी है सर तुझे क्या मैं उल्लू दिखाई देता हूं सोचा मडर करके आसानी से भा सर मैंने किसी का मुडर नहीं किया है मैं सच कह रहा हूं सर एए फोटो दिखा इसे प्यार में फसाकर बड़ी बहरहमी से मारा तुने सर ये लड़की कौन है मैं नहीं जानता हूं बस एक ही बार इसके साथ सेल्फी ली थी सर सेल्फी लेने के लिए तू बहुत बड़ा सले इंदू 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 आपको कोई गलत फ्हेमी हुई है सर गोपी ऐसा नहीं है सर वह बहुत अच्छा है सर लीज इसे छोड़ दीजिए सर इसका कारेक्टर सर्टिफिकेट मत दो अपने घर वापस जाओ ये धोखे बाज है लीजाे सर गोफीर जर गोवीर इंद बोवी ओोमी झाल Senior इंदू ओोमी ऑल इंदू आटया डीज अग्वी ऑल, हूमी ऑल, हुआओ को सर्सी ओूमी ऑल, हुमी ऑल?, हुमी भूपी भूपी प्यार की नाम का जाल भीछाया जाल में फसाया भी गॉपी को पुलिस आज अर्यस्ट कर लिया है पकड़े गई गोपी का इंवेस्टिगेशन बंजारा हिल्स के DCP चंदर शेखर कर रहे है देखे DCP चंदर शेखर ने मीनिया को क्या बताया है गोपी नाम का वेक्तियामलापुर से पुरिवी नाम की लड़की किस ने हत्या की है इंवेस्टिगेशन चल रही है कंप्लीट होते ही सारी डिटेल्स बताएंगे ये सब क्या है बेटा तुछ पर कटल का इलजाम लगा है मुझे बहुत घबराट हो रही है गावलों के साब में मैंने तुझे बहुत शर्मन्दा किया मेरा श्राफी तुझे लगा है नहीं पर ये सब क्या है मैंने कुछ नहीं किया ये हमें भी पता है पर तुझ पर से ये इलजाम हटेगा कैसे निकलने का कोई रास्ता नहीं है क्या ये लो रखो इस हैदराबाद में तुम्हारा एक बड़ा भाई है हमत बुलना कौन हैं सब निकालो निया यांसे नमस्कार सर नमस्ते ये मेरा बेटा है तो भेर ये कोई महान आत्मी है या महात्मा है मर्डर किया इसने पर से चल निकल यांसे चल निकालो निए चलिए बाद चलिए अब हमारे सुंधर राजन जी अपना चैक संस्ता को परदान करेंगे मुझे ये कलास लेना, स्पीज देना ये सब नहीं आता है लेकिन मैं अपने युवाओं से एक बात सीधे सीधे पुछना चाहता हूँ अरे भाई, तुम्हारी वज़ा से तुम अकेले बर्बाद नहीं हो रहे हो तुम्हारा परिवार, तुम्हारा गाउं, तुम्हारा राष्ट्र, तुम्हारा देश बर्बाद हो रहा है जरा समझो, मैं क्या कह रहा हूँ अरे भाई, इस नशे को छोड़ दो, है क्या इस नशे में हाँ, देखो, अगर मैंने कुछ गलत कहा हो, तो उसके लिए मैं माफी मांगता हूँ आप लोगों से भाई साब ज़रा ये माइक पकड़ना, एक मिनिट के लिए हालो, कौन बोल रहा है? मैं गोपी का पापा हूँ कौन गोपी? वही जो अमलापूर वह अमलापूर का गोपी? जी सर उसे मर्डर के केस में पुलिस ने अरेस्ट कर लिया सर अच्छा, कौन सा पुलिस टेशन? हाँ गोपी, एंशन मत लो, मैं आ चुका हूँ, मैं सब समाल लूँगा क्या समालेगा बे? हलो, DCP साब, मुझे लोग सुन्दर राजन कहते हैं वैसे तुम्हें एक बिजनेसमैन हूँ, लेकिन साथ मैं सोशल सर्विस भी करता हूँ तो मैं क्या करूँगा? साब, हमारा गोपी बहुत अच्छा इंसान है, ये कोई गुनाह नहीं कर सकता आप इसे छोड़ देंगे तो बहुत अच्छा रहेगा अगर ज़्यादा बोला तो अंदर डाल दूँगा हे सुनो, मैं होम मिनिश्टर बोल रहा हूँ मैंने सुना है पुलिश टेशन में, सुन्दर राजन जी आए समभाल कर नहीं तो तुमारा ट्रांसफर हो जाएगा मैं कौन हूँ और क्या हूँ, अब तुझे समझ में आया ना हमारे कोपी ने मर्डर किया है, इस बात कर तुमारे पास क्या सबूत है देखें, DCP सहब, according to section 50A, अक्यूज से संबंदित केस की जानकारी उनके blood relations को ही बतानी चाहिए वरना आपको कोट में हाजिर होना पड़ेगा तो फिर सुनिए, इसने पूर्वी नाम की लड़की की हत्या किये हत्या से एक दिन पहले इसने लड़की से 45 मिनट बात की उसके अगले दिन इसने लड़की की ATM कार्ड से 40,000 रुपे निकाले बहुत ज़ादा गर्मी है इसमें, इसने दस लोगों को पब में धोड़ आना इतना काफी है, या और कुछ चाहिए जो बोलना है कोट में बोलना, आउट हत्या की गुना में आरोपी पाए जाने वाले गोपी को कोट 14 दिन के रिमांड पर भेज रही है अबे देख क्या रहा है, खाएगा क्या, नजर नीचे तोना नहीं क्या, अगरेशी का त्यूट अच्छा, तो मारेगा मुझे झाल, अच्छा, परसू, वढ़ेशी पाएगा waters उमारेशी तर रही है झालू, यढो anybody ट्यक्सर लेजरो झालू, झालू, झालू झालू, झालू, झालू बप बप फसे पने! बपल रईग हुई कि बपश बपश हुई जिए यह क्या हुआ? यह क्या हुआ था मैं? पैर में चोट आई है सर में चोटी इंजरी है पुल्स इस अल्राइट यह गॉट सम्ट लॉट लॉट्स ते सेम मेडिसें यू करने दवाईया ही आगे कंट्यूनर रखिये नमस्ते दोटर इसकी कंडिशन केसी है? सर क्यों भे? शांती से नहीं बढ़ सकता क्या? तो इस तरह से मडर्श करता रहेगा तुझे लगता है कि हम देखते रहेंगे तुझे मेरी बात तो सुनिये सर इसने जरूर कोई प्लान बनाया होगा ओके सर अगर जरा भी हरकत की तो गोली चला देना इसके डिस्चार्ज होने तक सावधान रहना मारना तो है उसे जिन्दा नी छोड़ूँगा ए चिगरट इसने किया क्या है इसका नाम कोपी है अमलापुर का है इसने कुछ दिन पहले एक पोरीवी नाम की लड़की का murder किया है murder किया है तुम जाओ हाह टेक murder करने की हिंबद की है तो हमारे मानने पर दुबबारा मारता याहनी हमारे मुताबिक वो मर्डर तुमने नहीं किया है क्यों बे मदद चाहिए जों से मार रहा है क्या दर दो रहा है कोई बात नहीं रहे तेरी तो सोरी भाई करना पड़ रहा है नो प्राब्लम सर गोपी जेल से भाग चुका है सर अरे कोई बात नहीं थैंक यू सो मच अब कैसे हो मैं ठीक हूँ नमस्ते सर गुड मॉर्निंग देखो गोपी आज जो हम पती पतनी इतने खुश है उसकी वज़े तुम हो अब आज अगर तुम किसी मुसीबत में हो तो हम ऐसे कैसे रह सकते हैं गोपी नाम का क्रिमिनल फरार है दिखाई दिया नहीं सर दो घंटे से हम यहीं पर हैं दिखते ही घोली मार देना उसे यस सर गोपी डिसी पिस आप चले गए हैं डोंट वरी मैं हूँना तैयार होकर आजाओ ब्रिक्फस्ट करते हैं ठीक है सर यह सब कैसे हुआ गोपी वो लड़की है कौन और तुम इस केस में फंसे कैसे कितना भी सोचों कुछ समझ में नहीं आ रहा है सर यह सब जिसने भी किया ना उसका मेरे हाथ और खुन जरूर होगा शान्त हो जाओ गोपी शान्त नहीं हो सकता जो भी हो रहा है उसने मेरे इगो को तोड़ दिया है सर मर्डर वाले दिन तुमने उस लड़की के साथ पूरे 45 मिनट बात किये मैं इस बारे में नहीं जाता हूं सर उसी दिन मेरा फोन रिलवे स्टेशन से चोरी हो गया था तो फिर मर्डर के दूसरे दिन ही उस लड़की के ATM कार्ड से 40,000 विड्रो क्यों किये सर सर ये वीडियो आपको ATM की CCTV फोटेज है डिपार्टमेंट से बिलिये मुझे मैं उस दिन वहाँ चाय पी रहा था एक दादी मा मेरे पास आई उन्होंने कहाँ कैश वेड्रो करना है तो मैंने कर दिया हत्यारा चाय जो भी हो उसने बहुत ही चालाकी से तुम्हें फसाया है ऐसा भी हो सकता है कि वो तुम्हारी पहचान से हो अच्छा ये बताओ तुम्हारी पहले किसी के साथ कोई दुश्मनी तो नहीं थी जरा याद करो मेरी किसी से भी कोई दुश्मनी नहीं है सर तो फिर पब में इतने लोगों को क्यों मारा तुमने तुम्हारे एग्रिसिव नेचर की वज़े से हमारा डिपार्टमेंट इस कंक्लूजन पर आया है कि ये मडर जरूर तुमने ही किया है गलती मेरी नहीं थी सर जानबूच कर उन लोगों ने मुझसे जगडा किया पब के जगडे के बारे में आपको कैसे पता चला किसी अन्नोन परसन ने टीवी में तुम्हें देखकर हमारे डिपार्टमेंट को इनफर्म किया अभी कुछ-कुछ समझ में आ रहा है पब में उस दिन हत्यारा मौजूद था सर मेभी हो भी सकता है पर तुम उसे पहचान होगे कैसे जरूर पहचान लूँगा सर उसने गोपी के इगो को हट किया है उस इंसान को मैं कैसे भी पकड़के उसके इगो को चूर-चूर कर दूँगा गोपी देखो इन हालातों में तुम्हारा बाहर जाना अच्छा नहीं होगा लेकिन मैं घर में रहके क्या करूँगा सर चाहे कुछ भी हो जाये मुझे जाना ही होगा एक मिनट गोपी गोपी इसे रख लो इसकी जरूरत पड़ेगी तुम्हें और मेरी गाड़ी ले जाओ किसी को तुम पर शक नहीं होगा अगर जरूरत पड़ी तो मुझे फोन करना जी सर थैंकियो सर अग्याल रखना गोपी तुम सही कह रहा हूँ जीप में बैठो मैं नहीं होगी प्यार की बात लोग समझते ही नहीं हेलो डीज़बी ये क्या जबर्दस्ती है तुम पुलिस वाले हो या मावाली हो अरे बीस सड़क पर एक लड़की को घशिट कर ले जाओ ऐसे तुम्हारे किस कानून में लिखा है बताओगे मुझे सब क्या चल रहा है तू कोने बे हर बार मेरी डूटी के भीच में आ जाता है अगर जादा बोला तो भूल कर दूँगा क्या है गोली चलाओगे अरे तुम जैसे लोग ही बिल्ली ने दूद पी लिया कहकर उसकी मा को एरेस्ट करते हो अरे तुम में दम है तो गुनेगार को पकड़ कर दिखाओ अरे भाई इसकी तरह मासूम लड़की की इज़त बीज सरक पर उतारने में कोई मरदान की नहीं है तुम क्या समझते हो कि ऐसी दादागीरी पब्लिक के बिच में दिखाओगे तो पब्लिक तुम्हारी दादागीरी चुपचा बरतास्त कर लेगी अरे आओ बेहनो इस लड़की को अगर कुछ हुआ ना तो हम यहां से नहीं हटेंगे हम किसी से डरते नहीं है क्यों बेहनो पब्लिक को मजाग समझते हैं पुलिस वाले क्यों बेटी हमारे घर चलो डरो मत बेटी डेखो मैं उस DCP के जासा नहीं हूँ मुझसे बिल्कुल मत डरो मैं तुम्हारे भाई जैसा हूँ चलो आओ मेरे घर चलो जलो आओ आओ बेटा स्टार्ट करो सब को ठीक से चेक करना कोई भी छूटना नी चाहिए कउच उपर मत कर पूरा हेलमेट निकाल में जान सकता हो तुमने मेरा रास्ता क्यू रोका है एक तो पीकर गाड़ी चला रहा है उपर से पुलिस पर ही चिला रहा है क्या तु अब तो तु गया चल गाड़ी साइड में लगा और पहले फाइन निकाल क्या इращ हम यह क्या उसे नवंपर फैर्शन वे क्या उरे से ऐसे किसे पूछ लिया आज चल वो सब फहले फाइन दें इंस्पेक्टर जांज्व कैया यह है डॉंट मिक्स ड्रिंक एंड्राइव अमेने वी सुडा मिक्स किया है लॉजिक समझ में नहीं आया अरे यह लॉजिक क्यों बोल रहा है चल लाइसंस निखालू आ तुझे ही निकालना पड़ेगा चल अब लाइसंस दे अच्छा वह वह लिखाया बताओ वाहन धारक के पास सब्सक्ताओ ज्ट मारी प्रव्लम क्या एस लॉजिक से तो ब्रहमा भी नहीं बचेंगे आच्या अब यह म्याँ अठीक है अब सुन ट्रिपल राइडिंग का फाइन क्या ट्रिपल राइडिंग का फाय निकाल क्या तुझे नोकरीं के पे क्या वोलो तेरी तु तीन लोक हैं एक दो थिन दिन क्योंसे व्हे एक, दो और आधी ड़ाई ड़ाई कैसे हो गया एक दो है और तू टच एक पर किया तो दूसरी बार कियो टचच किया आछंअसार पूरा काना सुनने के लिए कास्तों आदानी के बास कि ये दूसरी लडाई लड़ रहे है चलो आपने चल्ना या से निखा रहे है जाओ देखुआ किया हो रहे है जी देखुआ किया हो रहे हुजर भाई साब ज़र एक मिनिट यह लेगे गया जे शुक्रिया कौन है रह तू और तू मुझसे क्या चाहता है यह रही फाइल इसमें शहर के पिक पॉकेटर्स और चेंड स्नेजर्स के सारी डीटेल्स मिल जाएंगे यह यह सर उस दिन इसी ने मेरा फोन चुराए था यह है यह तो एक छोटा सा चोर है इसका नाम चंदू है सिकंद्राबाद इलाके में रहता है इसे हमने कई बार पकड़ा है बेल पर छूट कर वापस से चोरी करता है लेकिन इसने किसी का मर्डर किया होगा मुझे नहीं लगता लेकिन गोपी इससे हमें क्लूज जरूर मिल सकता है ज cooling, ज Härे रोख जट्वै ए रोख भूल ज हम ठीक है जट्वै जरै जो जय जिर है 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 भाई हम सब रस्षी से बांते हैं चैन से बांते हैं लेकिन भाई तुमने तो बेरहमी से फैवी क्यूक से चिपका दिया इस वक्त मेरा तुझ से बात करने का जरा भी मोड नहीं है फिर भी मोड बदल करें के सवाल पुछता हूं और उसका बिल्कुल सही जवाब देना है वह तो कब का गुम गया भाई मैं तुमें नया मोबैल लेकर दूँगा भाई मुझे छोड़ दो भाई मेर दिन आदी रात को एक कॉल आया था भाई इतनी आदी रात को कौन हो सकता है सोचकर फोन उठाया था भाई उधर से कुछ लड़कों की आवाज है और लड़की की चिल्लाने की आवाज आ रही थी भाई वहां क्या हो रहा था पता नहीं भाई लेकिन वहां कुछ तो गड़ कर दिया होगा यह सोचकर मैंने मोबाइल वहीं पार्क में फैक दिया भाई कि इससे ज्यादा मैं कुछ नहीं जानता भाई बता वो क्या बात कर रहे थे मुझे ठीक से समझ में नहीं आया भाई लेकर उस लड़की को बहुत मार रहे थे भाई सच बतावर रहा तेरे मुझे डाल दूंगा सच बोल रहा हूं भाई में जूट नहीं बोल रहा हूं भाई मेरी बात का याकिन कीजिए अब तू देख हम तेरा क्या हाल करेंगे मारो इसे सॉरी सॉरी आपकी परमेशन के बिना मैंने सेल्फी लेए उर्वी की बेहरेमी से हत्या किये बेटा एटीम से पैसे निकलने को नहीं आती मेरे मदद कर दोगी उसने बहुत ही चालाकी से तुमें फंसाया है अरे गोपी तु कैसा है रहे मैंने तेरे साथ बहुत बुरा किया ना सच में मैं सॉरी याद एम रेली सॉरी मैंने नफरत से तुझे भागाया था और तू प्यार से मेरे पास आ गया भरोसा करने में तुझ से बढ़कर और कोई नहीं है मेरे दोस्त मेरे दुख में मुझे संभालने के लिए शुक्रिया टैक्स णे अरे गोपी गोपी रुच आरे कहां जा रहा है गोपी रुच मेरी लोड़ाऊ नहीं होडारा है तक प्सक्राय विच का रहा है य। जाक ना य। चोलोड ऐसे आब थ॥ो सोजा ए बैया आप यहां इस देदी कुछ जानता है तू? भाईया, उस दिन आपने मुझे एक हजार रुपे दिये थे ना, तोन हजार रुपियों से मैंने इसका हिलाज करवाया था. थांक यू. ये देखर उसने मेरे साथ सेल्फी कीची थी. तू उस लड़के के बारे में कुछ जानता है या? मैं कुछ नहीं जानता भाईया. प्लीज बेटा सोच, उसके बारे में कुछ तो याद कर. ए, बोलना बेटा. जुबली हिल्स चेक पोस्ट के पास. ए, प्लीज बोलना बेटा, प्लीज. प्लीज बेटा बोल प्लीज जुबली हिल्स चेक पोस्ट के पास एक बार मिली थी ले लीजे चोटो तो इधार दीधी आ तुम यहां क्या कर रहे हो दीधी पैसे दीजे न पैसे क्यों और यह क्या है मुझे कोई देख रहा होगा ठीक है ठीक है नमबर ठीक से देखा नए पैकेट दीधी को दे दिया सौरी दीधी यह गलती से आपको दे दिया यह पैकेट में क्या है हर रोज रात में तीन भहिया आकर मुझे पैकेज और कार्ट्स देते हैं इस कार्ट पर जो नमबर्स होते हैं उस गाड़ी वालों को हमें ये देना होता है और वो हमें पैसे देते हैं ये पैकेट वो और किस-किस को देते हैं हम जैसे बच्चों को देने हैं दीदी तुम्हारे साथी मुझे और कहा मिलेंगे मेरी ही तरह दूसरे सिगनल्स के पास होंगे लेकिन मैं उन्हें पहचानूंगी कैसे, उनकी शोर्ट का पॉलर भी मेरी तरह उपर उठा होगा, अच्छा, ठीक है, ठीक है, सारे पैकेट्स मुझे दे दो, भाईया, मुझे मारेंगे, तुम्हें कोई कुछ नहीं करेगा, ये देखो, ये लो पैसे, तुम्हारे पास जित से मृूध आख हो जी है ये वे फान, डाया। तुम्हारे मेरे मृूध पर्छा माँ अच्ड़ है, कॉल समय मूफ। आसलका, कस्टमर्स को मृब आहीं मिला, वह परिशान कर रहे हैं, नजारा हिल दिल्कुष नगर राम नगर अलग अलग जगह से फोन आ रहे है कस्टमर्स कॉल करके टॉर्चर कर रहे हैं राका अरे अगर माल पहुंचाने तो फिर माल गया कहां मेरी तु कुछ समझ में नहीं आ रहा है शहर में कुछ न कुछ हो रहा है इसका पता लगाओ है तु पन्राट है तु पन्राट मुझे संदराज कहते हैं मैं बिजनेस करता हूँ और सोशल सर्विस भी करता हूँ अरे आप लोग ड्रेक्स छोड़ दो आखिर इसमें रखा क्या है सुनो इमानदार इससे मुझे छोड़ दो वर्रा तुम सब को मैं पुलिस के हवाले कर दूँगी वाँ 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 चोकरी का बहुत उबलतावा खून है मुझे पकरवाने के लिए तुम्हें यहां से बाहर निकलना पड़ेगा मुझे कहीं जाने की जरूरत नहीं वो लोग ही यहां आएंगे अच्छा कैसे अरे कैसे आएंगे बताओ ना तुम ऐसे नहीं समझोगे रुको मैं अभी पुलिस को फोन लगाते हूं हट है कि सुनो मैं तुम लोगों को बता देती हूं मुझे कुछ भी हुआ ना तुम लोग जिन्दा नहीं बचोगे इस लड़की से मैं प्यार से पेश आ रहा हूं तो यह मुझे होशयानी दिखा रही है माथ यानि तुझे मजाक लग रहा है सिगनल के पास चोटे बच्चों से ऐसा काम कराते हुए तुम लोगों को बिल्कुर शर्म नहीं आती थू तुम कैसे इंसान हो ठीक है मैं भी अब देखती हूं तुम अप्राइल बिजिस कैसे चलाते हो अब इसको ले जाकर दपना दो भाई इसने फोन अन करके सारी बद किसी को सुनाई है अब भाई यह गोपी अमलापुर से बहुत तशन में रहता है कलब में इसने हमारे आदमियों को मारा था हुआ है अब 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 वोई संबूत मिलेगा यह आप तक को नहीं पीचे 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 सर्ड आये सर्ड ओके कोई क्लीव मिला हत्या बहुत बेरहमी से की गई है सर्ड पॉट से कुछ दूरी पर एक हैंड बैग और एक सेलफोन मिला है सर्ड लास्डायल नंबर बॉइफ्रेंड का था 45 मिनट तक दोनों की बात हुई फोन गैलरी में दोनों की एक सेलफी भी है सर्ड उसकी प्रोफाइल पिक और सेलफी दोनों एक ही है सर्ड डेफिनेटली उसे ने मर्डर किया होगा कितनी बार उसको कॉल किया स्विच ओफ आ रहा है और पोस्टमार्टम के बाद बागी क्लूज भी हमें मिल जाएंगे मेरी आप सबसे रिक्वेस्ट है तब तक आप लोग कोई भी गॉसिप टेलिकास्ट मत कीजिए प्लीज हे वो अब कहां होंगे जानता है क्या जानता हूं भाया वह गाव का गवार जेल से बाग कर हम लोगों को टेंशन दे रहे हैं एक पर वह मुझे मिल जाए मैं उसे वहीं मार दूंगा अज़ा अज़ा आप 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 मखख़ अख़ पर्ड़ से तुप हुः началैं sich शार है इनिका कि तुझा आर जुगा हुःस। यहार जो इनिका जो अगस्ता। किसे गोड़ रहा है मेरे सिर पर मुडरर का थपा लगाया ना उसे हकीकत में बदल रहे हो तुम लोग मेटा बेटा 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 उठो उठो बेटा उठो बेटा उठो भाई वो मिल गया अमने उसे मार दिया आखरी सांस ले रहा है बोलो तो उसे खातम कर दो बाई वो अमार प्रित चेंटर में बेटा है लगता इसको मेटर के बारे में कुछ पता नहीं है कैसे भी करके उससे ATM कार्ड यूज करवाओ अरे माजी माजी ये पैसे रखो और उसके पास जाकर इस ATM कार्ड से पैसे निकालने को बोलो जीना मुश्किल कर दिया था अब तू कैसे जिंदा बचेगा देखता हूं 20 साल के बनाए मेरे सामराज्य को 20 मिनिट में दफनाने का तूने कैसे सोचा बोल कैसे सोच लिया कैसे सोच लिया कैसे सोच लिया कैसे सोच लिया तूने उस दिन पार्क में तुम्हें घर बुला कर क्या मैंने बात करने के लिए बुलाया था मारना चाहता था पर उस दिन तिरा ताइम अच्छा था इसलिए तु बच गया लेकिन आज कहा जाएगा तु गाउं में ठंडा चावल खाने वाला तुझ में इतना ही को है तो शेहर में ठका मुखी खाने वाला मुझ में कितना ही को होना चाहिए अरे गाउं वाला ये सोचकर मैंने इसको केस में फसा दिया लेकिन ये तो बहुत ही खतरनाक निकला काम करना मर्द की मजबूरी है ये सोचकर ड्रग का धंडा चालू किया तो तुने मेरे धंडे में क्यो टांगर आई रे एए देख मुझसे पंगा लेगा तो मैं छोड़ दूँगा लेकिन मेरे धंडे से पंगा लेगा तो मैं जान से मार दूँगा तुझे जान से मार दूँगा उसने पंगा लिया इसलिए वो मर गई तो तू क्या बहुत बड़ा हीरो है, तू मुझे पकड़वाएगा, है, चल पकड़वा, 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 रे पकड़वा, रे पकड़वा, रे चल, है, जेल में रहता तो कम से कम थोड़े दिन तो जिंदा रहता, लेकिन बाहर आकर क्या कर लिया तूने, है, मेरे खिलनमत खुद को हमारे हावाले कर दो मुझवात मारो है में अपने आपको कानुम का हवाले करता हूँ स्टेशन में आकर तुने कितना नाटा किया था याद है पब्लिक चुप चाप बैठे के ऐसा सोच रहा था तू आओ बेटी मेरे खर चलो मार दूगा डीचिपी से मार दूगा गन तेक्ट मार दूगा ऐसे मैं तेक्ट देक्ट देक्ट और जा यहां से जाल जा जाल निकाल सर पूर्वी केस में गूपी को फॉलो करने पर मुझे असली मुझरिम मिल गए वो मुझे पर फायर करने लगे तो मुझे एंकाउंटर करना पड़ा ओके सर पूर्वी अत्या केस में पुलिस के सबूतों के मताबिक गोपी बेगुना है ऐसा कोड का मानना है रिमान में रहते हुए जेल से भागने की वज़े से गोपी को आठ दिन की सारनन जेल की सजा सुनाई जाती है अरे आप सब साथ में यहां और नहीं तो क्या पापा आप दोनों मेरी बेटी के लिए इन्होंने अपने बेटे को ठुकरा दिया तो क्या मैं इनके लिए अपने इगो को नहीं ठुकरा सकता बेटी सारे एक सेलफी ए सारा गाव यही है सेंड किसको करोगे अरे सुनिये मेरी लक्षमी बेटी की सेलफी लीजिये ना